हम सब जानते हैं कि अर्थ पर ह्यूमन बींग्स बहुत पहले से रहते आ रहे हैं। बहुत पहले मतलब मिलियन ईयर्स अगो। पर क्या आपने कभी सोचा है कि इनकी लाइफ हमसे कितनी अलग होगी? मतलब हमारे पास आज रहने के लिए घर हैं, पर शायद उनके पास घर नहीं होते थे, वो ऐसे ही घूमा करते थे। बिना घर के रहना आसान होता होगा या फिर ये उनकी नीड थी। आज हम साइंस और टेक्नोलॉजी में इतने आगे निकल गए हैं, वहीं टूल्स बनाने के लिए वो लोग पत्थर यूज़ किया करते थे, क्योंकि शायद उन्हें आयरन और दूसरे मेटल के बारे में पता ही नहीं था। दूर तक ट्रैवल करने के लिए हमारे पास ट्रेन और एरोप्लेन है, पर उनके पास ट्रेन तो दूर एक व्हील भी नहीं था। वो कैसे प्लेस टू प्लेस मूव किया करते होंगे? शायद पैदल ही। Hello everyone, welcome to learn with her. और आज हम स्टार्ट करने वाले हैं अपना chapter 2 class 6 history का, जिसका नाम है on the trial of the earliest people. और जैसे कि चैप्टर के टाइटल से ही पता चल रहा है, इसमें हम अर्लीस्ट पीपल की कंप्लीट जर्नी देखेंगे। हम पढ़ेंगे कि पहले के टाइम पर लोग कैसे रहते थे, उनका क्या लाइफस्टाइल होता था, क्या फूड वो खाया करते थे, उनमें कोई स्किल भी होती थी या नहीं, और वो मूव क्यों करते थे। So let's start. सबसे पहला टॉपिक है the earliest people, why they were on the move. मतलब पुराने टाइम में लोग इधर से उधर मूव क्यों किया करते थे। आपको याद होगा हमने पिछले चैप्टर में भी कुछ ऐसा ही टॉपिक पढ़ा था कि लोग ट्रैवल क्यों करते हैं। तो फिर हम दोबारा ये टॉपिक क्यों पढ़ रहे हैं? दोनों टॉपिक में फ़र्क क्या है? तो फ़र्क ये है कि फर्स्ट चैप्टर में हम पास के ओवरऑल सभी लोगों की बात कर रहे थे, फिर चाहे वो हंटर गैदरर्स हो, किंग हो, एडवेंचरर्स हो। लेकिन इस चैप्टर में हम स्पेसिफिकली अर्लीस्ट पीपल की बात कर रहे हैं, और ये वो अर्ली स्टेज है जिसमें लोग हंटर गैदरर्स थे। तो इतना क्लियर है कि ये चैप्टर सिर्फ अर्लीस्ट पीपल के बारे में है जो हंटर गैदरर्स थे। तो टॉपिक पर आते हैं कि अर्लीस्ट पीपल मूव क्यों करते थे। तो सब कॉन्टिनेंट में 20 लाख साल पहले हंटर गैदरर्स रहा करते थे, और जिस तरह से वो फूड ऑब्टेन करते थे, इधर से उधर मूव करना उनकी ज़रूरत थी। तो वो फूड कैसे ऑब्टेन करते थे? जैसे नाम से ही पता चल रहा है कि हंटर्स हंट करते थे एनिमल्स को और गैदरर्स कलेक्ट करते थे प्लांट प्रोड्यूस को। अब हंटर्स क्या चीज़ें हंट करते थे? जैसे वाइल्ड एनिमल्स, फिश और बर्ड। और गैदरर्स कौन से प्लांट प्रोड्यूस को कलेक्ट करते थे? प्लांट के सीड्स को कलेक्ट करते थे, उनकी लीफ को कलेक्ट करते थे, फ्रूट्स खाते थे और पेड़ की जड़ें वगैरह। स्टॉक्स भी खाते थे। स्टॉक्स होती हैं प्लांट की सॉफ्ट डंडियाँ। लेकिन क्या हंटिंग गैदरिंग करना बहुत आसान होता था? जी नहीं, हंटिंग करने के लिए चाहिए थी स्किल और टैलेंट, क्योंकि एनिमल हमसे ज़्यादा पावरफुल होते हैं, स्पेशली वाइल्ड एनिमल्स, और हमसे भी तेज़ भागते हैं।
उन्हें हंट करने के लिए हंटर्स को अलर्ट रहना पड़ता था, बहुत क्विक रहना पड़ता था। अगर वो बिना प्रेजेंस ऑफ माइंड के, बिना ध्यान के हंट करते तो जानवर भाग जाता, इसलिए वो फुल प्रेजेंस ऑफ माइंड के साथ हंटिंग किया करते थे। तो ये थी हंटर्स की स्किल। अब बात करते हैं गैदरर्स की। जंगल में फूड कलेक्ट करना भी आसान नहीं था। वही फूड कलेक्ट कर सकता था जिसको प्लांट्स की अच्छी नॉलेज होती थी, क्योंकि जंगल में बहुत से प्लांट जहरीले भी होते हैं। तो फूड कलेक्ट करने के लिए ये पता होना बहुत ज़रूरी था कि प्लांट का कौन सा पार्ट या ख़ुद प्लांट ही खाने लायक है और कौन सा जहरीला है। इतना ही नहीं, ये भी नॉलेज होनी ज़रूरी थी कि कौन से सीज़न में फ्रूट पक जाता है। तो इस तरह से हंटर गैदरर्स अपनी स्किल और नॉलेज से फूड को ऑब्टेन किया करते थे। फूड ऑब्टेन करने के लिए उन्हें ज़रूरत पड़ती थी इधर से उधर मूव करने की, जिसके बहुत सारे रीजंस थे। बुक में फोर रीजंस दिए हुए हैं। तो पहला है एंड ऑफ फूड रिसोर्सेज, मतलब एक ही जगह पर लंबे टाइम तक रहने से वहाँ के प्लांट और एनिमल्स ख़त्म हो जाते थे। हंटिंग से जानवर कम हो जाते थे क्योंकि वो हंट करते थे और कुछ इधर उधर भाग भी जाते थे। वहीं एक ही जगह गैदरिंग करने से भी प्लांट रिसोर्सेज ख़त्म हो जाते थे और फिर खाने की तलाश में हंटर गैदरर्स को नई जगह मूव करना पड़ता था। दूसरा रीज़न था एनिमल्स मूवमेंट। एनिमल्स भी मूव किया करते थे अपने खाने के लिए, जैसे बड़े जानवर छोटे जानवर की तलाश में इधर से उधर मूव करते थे और छोटे जानवर जैसे डियर वगैरह ग्रास और लीव्स के लिए इधर से उधर मूव करते थे और हंटर्स जो इनका शिकार करते थे वो इनको फॉलो करते करते दूसरी जगह मूव कर जाया करते थे। तो इस तरह से एक चेन बनी हुई थी कि एनिमल्स अपने खाने के लिए मूव करते थे और हंटर्स इन एनिमल्स के लिए। तीसरा था सीज़न। इतना हमें पता है कि प्लांट्स और ट्रीज़ पर फ्रूट्स पकने का एक अलग सीज़न होता है। होता क्या था, जिस जंगल में फ्रूट्स पकने में टाइम होता था वो उस जगह से कहीं और मूव कर जाते थे और जब सीज़न आता तो फूड कलेक्ट करने के लिए वापस आ जाते थे। और इस तरह से वो लोग प्लांट से फ्रूट वगैरह कलेक्ट करने के लिए सीज़न टू सीज़न मूव किया करते थे। फोर्थ था वाटर। एनिमल्स हो या ह्यूमन बींग्स या प्लांट्स, ज़िंदा रहने के लिए सबको पानी चाहिए और पानी मिलता था रिवर या लेक से, और इस वजह से लोग नदी के किनारे भी रहा करते थे। लेकिन रिवर या लेक दो तरह के होते हैं, पेरिनियल और सीजनल। पेरिनियल वो रिवर्स होती है जिसमें पूरे साल पानी होता है और सीजनल होती हैं वो जिसमें सिर्फ बारिश के सीज़न में पानी रहता है, बाकी टाइम सूखा ही रहता है। तो ड्राई सीज़न में जब नदी और झील में पानी सूख जाता था तो लोग पानी की तलाश में कहीं और मूव कर जाया करते थे। तो ये सारे रीजंस थे जिसकी वजह से hunter gatherers place to place move किया करते थे। और हाँ, याद रहे, पैदल मूव करते थे।
तो रिकॉल कर लेते हैं हमने क्या पढ़ा। हमने पढ़ा कि सब कॉन्टिनेंट पर 20 लाख साल पहले हंटर गैदरर्स रहा करते थे। वो स्किलफुल होते थे, उनके पास नॉलेज होती थी अपना फूड ऑब्टेन करने के लिए, और फूड और वाटर के लिए वो इधर से इधर मूव भी किया करते थे। सो, चैप्टर अभी बाकी है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियोस में।